नश्वार मैं हूँ सुख्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है हर कोई चाहता है कि उसके किचिन के बरतन हमेशा चमकते रहे चमकदार बरतन किचिन की शान होते हैं कई बार तो ऐसा हो जाता है कि बरतन तेज आज पर खाना बनाने के कारण काले पढ़ने लगते हैं इसके अलावा कई बार ध्यान नहीं देने की वज़े से भी बरतन गैस पर ही जल जाते हैं इन बरतनों को वापस चमकाना कोई आसान काम नहीं है लेकिन अब आपको परिषान होने की जरुवरत नहीं है आज हम आपको कुछ घरेलू सामानों का इस्तमाल कर बरतनों को चमकाने का नुस्खा देंगे जोने अपना कर आप अपनी किचन की खुबसूरती को दो गुना कर सकते हैं बेकिंग सोडा भी जले बरतन को चमकाने में काफी असरदार है जले बरतन में एक स्पून बेकिंग सोडा, दो चम मशनी बुकारस और दो कप गर्म पानी डाल दें इसके बाद बरतन को अच्छी तरह से स्टील के स्क्रबर से रगड़ दें जले बरतन में नमक और पानी डाल कर करीब चार मिनट तक उबालते रहें इसके बाद दाग को बरतन धोने वाले स्क्रबर या ब्रश से साफ करें इससे जलने वाले निशान साफ हो जाएंगे वही जलेवे बरतनों को साफ करने के टमाटर का रस भी काफी मददगार है जले बरतन में टमाटर का रस और पाने में लाकर गर्म कर लें अब इसे स्क्रबर से रगड़ कर साफ कर दें वही आप एक बड़ा कच्चा नीमू ले लें इसे बरतन के जलेवे भाग पर लगा लें इसके बाद उसी बरतन में तीन कप पानी डाल लें और गर्म करें अब एक ब्रश से बरतन के जलेवे भाग को अच्छे से साफ कर लें यह आपके जले हुए बरतन को एकदम चमका देगा उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें